तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं हमारे पास एक शीट है जिसमें कि कुछ स्टूडेंट्स के नाम हैं उनकी कुछ पेपर हुए हैं वर्ड एक्सल पावरपाइंट इंडेनेट फोटोशॉप के और इस शीट मेरे हम आपको बताने वाले हैं एक्सल के आठ most useful formula जो कि हमेशा प्रयोग में आते रहते हैं जिसमें कि sum है, percentage है, sum if है, count है, we look up है, average है, if है और count if है तो यह जो आठ फर्मिले हैं यह हम एक ही शीट में आपको लगा कर दिखाएंगे सबसे पहला formula है sum का तो sum आप दू तरीके से कर सकते हैं पहला option है यहाँ पर auto sum का, इस button पर आप click कीजिए, तो यह already आपके सारे cells को select कर लेगा, जो भी आपके vertically या horizontally होंगे, लेकिन auto sum में भी आप manually select कर सकते हैं, तो इस तरीके साब manually select कर लीजिए, क्योंकि यह जो total वाला column है, यह हमें मैं नहीं लेना है, यहाँ पर आप manually select और enter करेंगे, एक तरीका तो यह हो गया sum करने का, अब दूसरा तरीका है, आप बराबर का निशान लगाईए, sum type कीजिए, bracket लगाईए, और सबसे पहले वाले cell का नाम लेखिए, तो यह जो cell है, इसका नाम है B5, यहाँ पर B5 type कर दीजिए, colon लगाईए, और जो last cell है, उस नोली भी cell को select कर सकते हैं, तो बस equal to का निशान लगाईए, और cell को select करते जाएए, plus दबाईए, फिर cell को select कीजिए, फिर plus दबाईए, यहाँ पर आप कोई भी cell बीच से छोड़ सकते हैं, तो मानिए अगर हमको चौथा cell यहाँ पर छोड़ देना है, तो आप उसे छोड़ ron number मिले हैं, सबी subjects में वो यहाँ पर आगे हैं, तो अब इसका प्रतिशत हम कैसे निकालेंगे, तो प्रतिशत निकालेंगे जैसे हम copy पर नेकालते हैं, वही तरीका हम यहाँ पर अपनाएंगे, तो सबसे पहले लगाएंगे हम बराबर का निशान, जो उग को select कर लेंगे, और star button से हम लगाएंगे हम पर गुणा का निशान इसके बाद यहां से saucy से गुणा करेंगे और उसके बाद हम लगाएंगे oblique और उसके बाद हमारा total है उसको select कर लेंगे और enter करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर प्रतिश्यत निकलने के आ जाएगा लेकिन दूसरा तरीका भी है प्रतिश्यत निकलने का आप जाएंगे numbering format पर और यह जो cell है इसको प्रतिश्यत में convert करेंगे तो यहां से हमने यह cell प्रतिश्यत में convert कर लिए आप देखेंगे उपर percentage लिखा हुआ गया है अब हमें जादा कुछ नहीं करना है बराबर का निशान लगाना है जो number है हमारे उनको select करना है इसको भाग देना है यानि divide करना है 600 से simple इतना करना है हमें 100 से गुणा नहीं करना है और enter कर देना है तो यहां पर आप देखेंगे जो percentage है वो यहां पर आ जाएंगे तो इसके बाद है sum if अब आप यहां पर देख रहे होंगे मोहित जो नाम है वो दो जगे दिया गया है और अगर हम चाहते हैं कि इसमें जिदनी भी जगे मोहित नाम दिया गया हो उनका sum capable यहां पर आए ना कि अकेले मोहित का तो हम simple लगेंगे बराबर के निशान type करेंगे sum if bracket open करेंगे और range के लिए उन cells को select करेंगे जिन में नाम लखे हुए है कॉमा लगाएंगे अब यह पुछे का हम से criteria तो criteria के लिए हम मोहित को select कर लेंगे या फिर double quote में मोहित का नाम type कर देंगे उसके बाद double quote बंद करेंगे कॉमा लगाएंगे और उसके बाद यहां पर यह हमें दे रहा है sum range तो sum range के लिए आप किसी भी एक अगर paper को select करना चाहें तो वो कर सकते हैं या फिर total numbers को भी आप यहां से select कर सकते हैं आपके उपर depend करता है क्या फोटोशॉप के नमबर निकालना चाहते हैं या इंटरनेट के नमबर निकालना चाहते हैं तो हम यहां पर जो total sum है उसको select कर लेते हैं उसके बाद bracket को बंद करते हैं और enter कर देते हैं आपके selection area में से जदने भी numbers टाइप हुए हैं उनको count करके आपको यहां पर दिखाता है तो इसके लिए आप लगाएंगे बराबर निक्शान type करेंगे count और bracket open करेंगे और जो सामने वाली series है उसको select कर लेंगे कुछ इस तरी के से bracket बंद करेंगे और enter कर देंगे तो यहां पर जो अब यह answer मिला है वो है 6 लेकिन हमने जो cell select किये दे वो 7 किये दे अब यहां पर 7 क्यों नहीं आया वो इस वज़े से नहीं आया है क्योंकि जो 7 वाद वाद पर text लिखा हुआ है नमबर नहीं लिखे हुए है इसके लावा आप किसी भी cells में से कर कोई number हटा देते हैं तो आप देखेंगे यहां पर जो count है वो 5 हो जाएगा तो यह उन cells को मैं बताता है केवल जिन cells में number लिखे हुए है यहां पर दुबारा कोई भी number अगर आप लिख देंगे टाइब करते हैं वी look up तो यहां पर आप देखें वी look up आज आएगा एसे double click कर दीजिए यहां पर यहां हमसे बुझाए look of value तो look of value में आप क्या देंगे आप यहां पर double quote में कोई एक नाम type कर देंगे हम जैसे type कर देते हैं राम और यहां दुबारा से double quote लगा देंगे अब यहां इसके बाद tabular का option है तो tabular में यह पूरी table select कर लेंगे और इसके बाद लगाएंगे comma अब यह हमसे बुझे का index column number तो हमें ram के internet के अंग पता करने है और जो column index number होगा आप पहले से count करेंगे जहां से आपने इस table को select किया है तो column index number हमने भी डाल रखे हैं अब यह 5 है यहां पर लिख देंगे 5 तो कहेंगे comma और उसके बाद तो वहां पर हम type कर देंगे 0 क्योंकि हमें exact match चाहिए और bracket को बंद करके इसे enter करेंगे तो आप देखेंगे यहां से राम ने इंटरनेट में 32 संग प्राप्त किये है तो यह जो formula है यह असल में कोई vicious criteria आपको किसी बहुत बड़ी table में से search करना है तो आप वी लुकॉप का इस्तमाल कर सकते हैं बहुत आराम से तो यह जो राम है आपने जो double quote में यहां पर लिया है आप इसे कहीं बहार भी किसी दूसरे cell का नाम दे सकते हैं और वहां से बार-बार इसे change कर सकते हैं आप बात करते हैं average formula की अभी हमें अगर निकालना हो कि यह जो सभी विद्धियार्थी हैं सभी student हैं उन्होंने जितने भी papers दी हैं उसका जो average है वो क्या है यह जितने भी marks आये हैं सभी papers में उनका क्या average है तो यह average आपको वहां से निकाल के देगा बहुत simple formula है लेकिन बहुत काम का है आपको लगाना है बरावर के रिचान टाइप करना है average तो जैसे ही आप वी टाइप करेंगे यहां पर average आपको दिखाई देजाएगा इसको double click कीजिए तो बस आपको वो series select कर देनी है जिनका आपको average निकालना है यहां पर कुछ 5 cell हमने यहां पर select की है और बस bracket को बंद कर देना है और enter कर देना है तो आप देखेंगे जो शोभाम के number है उसका जो average है वो 39.6 है बस इसको पकड़के आप नीचे कीज दीजे और सभी students के जो average number है यहां पर आ जाएंगे अब इसके बाद आता है सबसे interesting और important formula if if formula क्या करता है काफी लोग माक्षिट तयार करते हैं और वहां पर वो percentage के साथ से grade करते हैं grade देते हैं number को अगर यहां पर आप if का इस्तेमाल करेंगे तो if से आप automatically grade दे पाएंगे आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ number feed करने है percentage भी निकलेगा total भी निकलेगा average भी निकलेगा और आप grade भी automatic दे पाएंगे अभी कैसे आप दे पाएंगे यह अभी हम सीख लेते हैं बहुत सरल है थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा यहां पर लगाएंगे बराबर के निशान type करेंगे if तो यहां पर हम जो cell select करेंगे grade देने के लिए वो cell हम select करेंगे प्रतिशत वाला और उसी के साब से हम grade दे जाएंगे तो हम यहां पर जो कुल grade है वो 4 देंगे A, B, C और D तो यह हम कैसे देते हैं यह आप देख लीजिए तो यहां पर हम select कर लेते हैं सबसे पहले सभी में जाना है 75 के साथ में आपको प्रतिशत भी लिखना होगा चूकि हम 75 से उबर वाले cells के लिए type करेंगे उसके बाद लगाएंगे comma और double quote में हम type करेंगे A, तो अगर यह cell बड़ा होगा और बराबर होगा 75 प्रतिशत के तो वहाँ पर display होगा A, इसके बाद आप एक comma लगाएंगे type करेंगे if, फिर से bracket open करेंगे, यह condition हमारी पूरी हो गई, अब दुबारा से हम फिर से इसी cell को select करेंगे क्योंकि हमें इसी cell के लिए दूसरी condition देनी है, दुबारा से हमने cell select कर लिया, उसके बाद वही हमने formula लगाया, बड़ा होगा और बराबर होगा, कितने के? 60 के यहाँ पर भी हम प्रिश्चत लगाएंगे, और क्या आएगा? B, आप double code में B type करेंगे, और उसके बाद फिर से comma लगा देंगे, इसके बाद हम दुबारा से type करेंगे if, bracket open करेंगे, और वहाँ पर हम क्या लिखेंगे? फिर से उसी cell को select करेंगे, और फिर से हम greater than sign के इस्त double code में C, कुछ इस तरीके से, फिर से हमें एक comma लगाएंगे, और आप simple हमें आगे कोई condition नहीं देनी है, इसके अलावा अगर कोई भी condition आती है, और 45 परश्चत कहीं भी कम होता है, तो क्या आएगा? simple आपको type कर देना है double code में D, और जितनी बार आपने if का इस्तमाल किया है जितनी बार आपने bracket open किया है, उतनी बार आपको bracket बं करना है, हमने खुल तीन बार यहाँ पर bracket open किया था, तो हम तीन बार bracket बं भी करेंगे और enter करेंगे, तो आप यहाँ पर देखेंगे, इस समय जो grade आया है, वो D आया है, क्यूंकि जो पृतिशत है, वो 33 है, तो कितने से कम में 33 प्रिश्यत आना चाहिए था 45 से कम पे तो अब इसको हम पकड़के नीचे तकीश देते हैं यहाँ पर आप देखेंगे जो सभी विद्यार्थी हैं उन सभी को अलग-अलग grade अपने अपराप्त हो गए है जिनके 45 प्रिश्यत उबर है उनको C मिला है जिनके 45 से कम है उनको D मिला है अब थोड़ा सा गटा बढ़ा के देख लिते हैं कुछ students को ज़्यादा नमबर दे के देख लिते हैं तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक student है रनवीर उनका प्रिश्यत हमने यहाँ पर 80% किया है तो उनका जो grade है वो अपने आप A आया है 47% वालों का C आया है और जिनके percentage 60 से ज्यादा है उनका grade यहाँ पर B आया है तो इस तरीके से आप if का इस्तेमाल करके सभी को automatic grade दे सकते हैं अब बात करते हैं count if की तो यहाँ पर आप जो भी condition देंगे उसको count करके बताएगा जैसे इस पूरी mark sheet में 70 number कितने लोगों को मिले हैं तो यहाँ पर आप बड़े आराम से इस चीद को पता कर सकते हैं आपको लगाना है बराबर का निशान type करना है count if bracket open करना है range दे देनी है तो यहाँ पर हमें पूरी range दे दी कॉमा लगाना है और criteria type कर देना है criteria को आप हमेशे double quote में ही type करें double quote बंद की दिए bracket बंद करिए और enter कर दीजे तो आप देखेंगे इस पूरी range में कुल 4 लोग ऐसे हैं जिनको 70 number मिले हैं किसी एक विशे में अब आपको पता करना होगे इस पूरी range में कितनी बार 100 number आया है तो आपको simple यहाँ पर 70 की जगे 100 type कर देना है और enter कर देना है तो आप देखेंगे 5 विशे ऐसे हैं जिन students को 100 लिए हैं तो इस तरीके से आप count if formula का भी इस्तिमाल कई जगे कर सकते हैं हम यहाँ बार नाम का भी पता कर सकते हैं हमें अगर पता करना है कि मोहित नाम इस लिस्ट में कितनी जगे इस्तिमाल हुआ है तो simple आप बराबर का निशान लगाएंगे type करेंगे count if और range दिदेंगे तो range आप पूरी दे दीजे कोई दिक्क्र नहीं है उसके बाद comma लगाएंगे criteria type करेंगे यहाँ भरम type कर देते हैं मोहित इसको double code में बंद कर देते हैं enter करते हैं तो आप देखें कुल दो जगा मोहित नाम लिखा हुआ है अगर आप एक जगे और भी लिख देंगे तो यह उसको तुरंथ ही search कर लेगा तो इस तरीके साथ आप इन सभी आर्ट फूर्मलों का इस्तिमाल कर सकते हैं